मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 31 मई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है ज्येष्ठ का, तिथि कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र है अश्विनी, योग है सौभाग्य और कर्ण है तैतिल। अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो प्रदोष की तिथि आज मनाई जा रही है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज स्वास्थ्य लाभ करने का दिन है। प्रयास करना चाहिए कि परिवार के साथ आ, काम का तनाव और दबाव आप कम लें। परिवार के साथ कहीं किसी धार्मिक स्थान में समय व्यतीत करेंगे तो आपको फायदा ज़्यादा अच्छा मिलेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करें और मानसिक तनाव दबाव लेने से आपको बचना होगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज धन की समस्या आपके सामने आ सकती है। मानसिक तनाव के कारण आपका स्वास्थ्य कुछ ज़्यादा प्रभावित हो जाए ऐसी स्थिति दिखती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। रुपए पैसे की जो तनाव की स्थिति आ रही है उस पर भी आप थोड़ा सा उस पक्ष के बारे में भी विचार करिए, सोचिए। ओम विश्वमूर्तये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और लंबी दूरी की यात्रा करने से आप बचें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके दिल में किसी खास मित्र को लेकर के जो भावनाएं हैं वो आप उसको बचा रहे हैं, उसको बता नहीं रहे हैं, उससे छुपाए फिर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको अपने मन की भावनाएं उचित समय देख करके, माहौल देख करके आपको व्यक्त कर देना चाहिए। आज की दिनचर्या में आपकी किसी एक बड़ी समस्या का कोई अनुभवी व्यक्ति जिसको आप अपना शुभचिंतक, अपना मार्गदर्शक मानते हो, वो समाधान कर सकता है, तो उससे आपको इस विषय में बात जरूर करनी चाहिए। ओम नारायणाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और परिजनों से वाद विवाद करने से बचें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए शत्रु हानि पहुंचाने का प्रयास कर सकते हैं। आज आपको खुद पर भरोसा रखना चाहिए। पूजा पाठ, धर्म कर्म, यज्ञ अनुष्ठान आपको बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। ओम श्री पुरुषोत्तमाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और भागदौड़ अधिक करने से बचें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है, प्रभावित हो सकता है। पिछले दिनों आपने जहां कहीं भी निवेश किया था, आज बहुत अच्छे मुनाफे के साथ आपको बड़ा रिटर्न मिले, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। ओम नमो भगवते विश्वमूर्तये नारायणाय श्री पुरुषोत्तमाय इस मंत्र का जाप आपको करना चाहिए और लंबी दूरी की यात्रा से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि।
कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आपको लक्ष्य की प्राप्ति होगी। आज आप आज के काम को कल पर छोड़ने की जो आपकी प्रवृत्ति है इसको आपको प्रयास करके बदलना चाहिए। ओम अकलमशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, तनाव लेने से आप बचें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यावसायिक सफलता मिलने की संभावना दिखती है। अगर आप किसी से डर करके पीछे हट रहे हैं तो लोग आपको दबाने का प्रयास करेंगे और आप अगर अपनी जगह पर सही हैं तो आपको डरने और दबने पीछे हटने की जरूरत नहीं है। ओम अग्नि गर्भाच्छिदे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश करने से बचें। वृश्चिक राशि, पारिवारिक कलह का आ, सामना आज आपको करना पड़ सकता है। कुछ आपकी पर्सनल लाइफ में भी तनाव की स्थिति आ सकती है, तो इन सभी परिस्थितियों का समाधान आज आपको आज के दिन ही करना चाहिए। किसी अनुभवी व्यक्ति को बोलिए, उनसे आग्रह करिए, वो आपके परिवार में लोगों के साथ हस्तक्षेप करें, लोगों को मिलाएं, बैठाएं, समझाएं और समस्या का, विवाद का कोई समाधान निकालें। ओम अग्रगण्य नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। आज किसी का दिल आपको नहीं दुखाना चाहिए। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए जीवन में सुधारपूर्ण बदलाव आने की संभावना दिखती है। आज अगर आपके दिल में किसी के लिए कोई भावना है तो उसे उचित समय देख करके आपको व्यक्त करना चाहिए। ओम अजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और ब्राह्मण का अनादर अपमान करने से बचना होगा। मकर राशि, जटिल कामों से आपको छुटकारा मिल सकता है। आज आपको काफी ऐसे अनुभव मिल सकते हैं जो आपके जीवन को बेहतर बनाएंगे। ओम अद्भुत मूर्तिमते नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी गलत कार्य में किसी व्यक्ति का सहयोग न करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए सुख समृद्धि के नए रास्ते खुलेंगे। अपने काम करने के तरीके पर आज आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। ओम अध्यक्षाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कुछ समय के लिए अपने जो गलत मित्रों की संगत है उससे आपको दूरी बनानी चाहिए। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए घर में धन और प्रशासन से जुड़े हुए क्षेत्रों में आपको बहुत अच्छा आज लाभ मिल सकता है। आज आपको अपने काम को अच्छे तरीके से करने के कई सारे अवसर मिलेंगे और बड़ी सफलता आपको उन कामों में मिलेगी जिनमें आप पूरे मेहनत से, मनोयोग से आप लगने वाले हैं। ओम अनेकाचिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और दूसरों के वाद विवाद से आप स्वयं को बचाएं। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं बहुत ही अच्छा, बहुत ही सरल उपाय, एक ऐसा उपाय जिनको करके आप आपके जीवन की किसी भी तरीके की समस्या से मुक्ति पा सकते हैं, नवग्रहों की समस्या से आप मुक्ति पा सकते हैं। करना क्या है कि गर्मी के मौसम में पक्षियों को, पंछियों को आपको डाला, दाना डालना है। इनको दाना चुगाने से, पक्षियों को, मछलियों को दाना और चारा देने से आपके जीवन में आ रही कष्ट समस्याओं से मुक्ति मिलती है। नवग्रहों की ये शांति करते हैं। कैसे करते हैं आइए समझते हैं।
पंछियों को दाना पानी देते रहने से पंछियों के साथ साथ चींटियों को और शास्त्रों में यह कहा गया कि मछलियों को, इनको जो है हमारे शास्त्रों में निरीह प्राणी की संज्ञा दी गई है। पंछी, चींटियाँ यानी जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो, और मछलियाँ, इन तीन तरीके के प्रजातियों को, पक्षियों को दाना डालने से, इन प्राणियों को, इन जीवों को भोजन देने से आपके जीवन में आ रही जो बाधाएँ हैं, खासतौर पर जो ग्रहों से संबंधित समस्याएँ हैं, उसमें आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। तो कैसे आप कर सकते हैं, समझते हैं। पक्षियों को, मछलियों को और चींटियों को दाना पानी देते रहने से ग्रहों के अनिष्ट फलों से छुटकारा मिलता है और मानसिक शांति प्राप्त होती है। कुंडली में यदि राहु केतु की और शनि की स्थिति वक्री हो तो पक्षियों को बाजरा देना चाहिए और मछलियों को आटे की गोलियाँ देने के साथ साथ चींटियों को आटे में चीनी का बूरा मिला करके किसी भी खुली जगह पर अगर आप छिड़क देते हैं तो राहु केतु और शनि से संबंधित जो पीड़ा है उसमें आपको मुक्ति मिलती है। यदि कुंडली में चंद्रमा का दुष्प्रभाव है तो मछलियों को, पक्षियों को और चींटियों को चावल देना चाहिए। और जो चींटियों को आप चावल देते हैं तो चावल को पीस करके चावल का आटा, उसमें कुछ मीठा मिला करके आप, मतलब चीनी का बूरा मिला करके, शक्कर मिला करके किसी खुली जगह पर आप छिड़क दें। गेहूँ के आटे की जगह चावल के आटे का प्रयोग करिए अगर चंद्रमा से जुड़ा हुआ कोई ऐसा दोष है तो। हजार मनुष्यों के बजाय अगर हजार मूक जीवों को भोजन कराया जाए तो ये बहुत अधिक पुण्य का काम है। आ, लोग कहते भी हैं, एक आम बोलचाल की भाषा में भी आती है, बात आती है कि खा लो चिड़िया भर भर खेत। शास्त्रों के अनुसार पशु पक्षियों को, जानवरों को, निरीह प्राणियों को, मूक जीवों को दाना पानी देते रहने से धन और आयु में वृद्धि होती है। सिखों के गुरु नानक देव जी के बारे में प्रचलित है ये कथा कि उन्हें बाजरे के खेतों की रखवाली करने के लिए भेजा जाता था। सभी लोग अपने खेतों के पक्षी उड़ा रहे थे, मगर गुरु नानक देव पक्षियों को बुला बुला करके कह रहे थे कि राम जी की चिड़िया, राम जी का खेत, खाले चिड़िया भर भर पेट। बहुत सारे लोग खाले चिड़िया भर भर खेत भी कहते हैं। बाकी लोगों की पैदावार अच्छी नहीं हुई, मगर गुरु नानक देव जी जिस खेत की रखवाली करते थे, जिस खेत में समय दिया करते थे, जिस खेत में वो पक्षियों को, चिड़ियों को बुला बुला करके दाना चुगवाते थे, उस खेत में पैदावार हमेशा से ज्यादा होती थी, चौगुनी उसकी पैदावार एक समय में हो गई। इस कहानी के पीछे तात्पर्य यह है कि पशु पक्षियों की सेवा से धन में वृद्धि होती है और कभी कुछ घटता नहीं है।
तो किस ग्रह के लिए कौन से अनाज आपको देने चाहिए ये समझ लेना बहुत जरूरी है। चंद्रमा के लिए चावल, सूर्य के लिए गेहूं, मंगल के लिए भी गेहूं होता है, राहु केतु के लिए बाजरा खास तौर पर होता है, गुरु के लिए चने की दाल या फिर चना, शुक्र के लिए सफेद उड़द और चावल देते हैं, शनि के लिए उड़द की दाल, काले तिल और आप बाजरे का भी प्रयोग कर सकते हैं, बुध के लिए हरे मूंग या कंगनी आप उसके लिए आ, उनको देना चाहिए। पशु पक्षियों को, चिड़ियों को, चींटियों को, सबको आप ये दे सकते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सप्तधान्य का क्या महत्व है, हमारे शास्त्रों में सप्तधान्य का प्रयोग क्यों बताया जाता है। सप्तधान्य का प्रयोग नवग्रहों की शांति के लिए होता है। यहां तो मैंने आपको बताया कि अगर चंद्रमा खराब है तो चावल खिलाइए, सूर्य या मंगल खराब है तो आप गेहूं का आटा प्रयोग कर सकते हैं। ये तो ग्रहों के हिसाब से है। अगर कोई व्यक्ति लाइफ टाइम बिना किसी कामना के सिर्फ परोपकार की भावना से मूक जीवों को, मेरे बाबा अनबोलता जीव कहते थे, अनबोलते जीवों को या निरीह प्राणियों की सेवा की भावना रखते हैं, आप उनके लिए कुछ करना चाहते हैं तो किसी खुले स्थान पर सप्तधान्य आपको रखना चाहिए। सप्तधान्य का मतलब सात प्रकार के अनाज, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में सत अनजा भी कहते हैं। वो दुकानदार जो है बनिए की दुकान पर आप जाके satanja मांगेंगे तो वो एक कनस्तर में मिक्स किया हुआ रखते हैं, आप जितना मांगेंगे दस बीस रुपए का वो आपको तौल करके दे देगा। तो बार बार लोग मुझसे पूछते हैं कि satanja में कौन से सात प्रकार के अनाज होने चाहिए, वो मैं आपको बता देता हूं। उड़द, मूंग, गेहूं, चना, जौ, चावल और बाजरा, ये सात प्रकार के अनाज जो हैं ये satanja में आप मिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ समझ में आता है तो वो भी आप उसमें मिक्स कर सकते हैं, किसी चीज़ को आगे पीछे भी कर सकते हैं। ऐसा कोई हार्ड फास्ट नहीं है कि यही होना चाहिए, लेकिन अमूमन यही सात प्रकार के अनाज हैं जो बाजार में मिक्स करके हो, उपलब्ध होते हैं, बाजार में लोगों को मिलते हैं। एक बार फिर से समझ लीजिए, उड़द, मूंग, गेहूं, चना, जौ, चावल और बाजरा। तो दोस्तों, अगर आप परोपकार की भावना, निस्वार्थ किसी भाव से आप अगर पक्षियों की सेवा करना चाहते हैं, जानवरों की सेवा करना चाहते हैं, तो उनको आपको किसी खुले स्थान पर satanja रखना चाहिए। और अगर ग्रहों की कोई विशेष समस्या है तो आप अपने ग्रहों के अनुसार जो मैंने अनाज बताए वो दाने डाल करके अपने ग्रहों के कष्ट से मुक्ति पा सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके आपको निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। नमो नारायण। मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।